Hello guys, welcome to our channel Easy Tutorial Point. तो MAKAUT के ओर से एक नया नोटिस आ गया है, आप लोग देख सकते हो। Notice regarding CA1 and CA2 for odd sem. Okay, तो ये रहा नोटिस। तो नोटिस में third sem, four fifth sem, seventh sem and ninth sem, यानी सारे ओड सेम का जो CA1 and CA2 का मार्क्स होता है वो मार्क्स सबमिशन का डेट एंड एंड डेट दिया गया है। ओके, तो इसमें तो ठीक है, थर्ड सेम वाले जो अभी Jelet के थ्रू लैटरल एडमिशन लेने वाले हो उन लोगों का क्या होगा, वो लोग तो अभी एडमिशन ही नहीं लिए। ओके, तो MAKAUT के सारे जो भी स्टूडेंट है थर्ड फिफ्थ सेवेंथ नाइन्थ उनका भी तो होगा, होगा कोई प्रॉब्लम नहीं, पर जो लोग जो स्टूडेंट लैटरल एंट्री एडमिशन लेंगे उनका क्या होगा? तो मैं बता दूं जो CA1 and CA2 आपके लिए नहीं है, ठीक है। CA1 CA2 अगर आपके पास आपके जो पोर्टल होगा उस पोर्टल में अगर ज़ीरो भी रहता है ना तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि आपके लिए CA3 and CA4 को कैलकुलेट किया जाएगा। ओके, CA1 and CA2 को देखा नहीं जाता है, सिर्फ और CA3 and CA4 calculate किया जाएगा। तो don't worry, okay, तो कोई पैनिक करने का कोई ज़रूरत नहीं है। सो CA1 and CA2 को एकदम इग्नोर करो, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, मैं गारंटी देता हूँ कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। तो इसका जो मार्क्स सबमिशन स्टार्टिंग डे होने वाला है CA1 के लिए वे 21/01 यानी 21 जनवरी से 22 जनवरी तक होगा, ठीक है। मार्क्स सबमिट कर सकते हैं हमारे टीचर्स एंड फैकल्टी लोग। CA2 के लिए 8 फरवरी टू 13 फरवरी तक चलेगा। ओके, तो ये जो सारे मार्क्स कैसे हमारे फैकल्टी या हमारे जो टीचर्स होंगे वो पुट करेगा। तो MAKAUT ने साफ साफ ये बोल दिया कि आप किसी भी तरीके से, चाहे वो टेस्ट हो, चाहे वो वाइवा हो, चाहे वो क्विज हो, चाहे वो प्रेजेंटेशन हो, सेमिनार हो, जीटी हो, कुछ भी हो, कुछ भी तरीके से आप जो एकेडमिक स्कोर ला सकते हैं। ओके, तो इसमें से कोई भी टेस्ट आप लेकर ये जो CA1 and CA2 का मार्क्स आप लोग पुट कर सकते हो। ओके, टोटल कितने में होता है, 25 CA1, CA2, CA3 and CA4। 25 में कितने आएंगे तो मैक्सिमम आ जाता है 22, 23, 24 आ जाता है सबको, कोई प्रॉब्लम नहीं है। ओके, सो सारे लैटरल स्टूडेंट को मैं यही बोलना चाहता हूँ, don't worry, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा। एंड जो भी स्टूडेंट पहले से थर्ड फिफ्थ सेवन्थ या नाइन्थ सेमेस्टर में पढ़ रहे हो वो आपका जो पोर्टल है स्टूडेंट प्रोफाइल का पोर्टल वो चेक कीजिए, आप 21 टू 22 के अंदर आपका जो वो अपडेट हो जाएगा, ठीक है, CA1 का मार्क्स, तो आप लोग देख लीजिए। तो चलो मिलते हैं नेक्स्ट बाय, टेक केयर।